आप सभी को नवरात्र की ढेरों शुभकामनाएँ। और आज इस वीडियो में हम बनाएंगे नवरात्र स्पेशल 10 मिनट में बनने वाली यम थाली, जो कि माँ को भी भोग लगेगी और कंजिकाओं को भी खिलाने के लिए उपयुक्त होगा। झटपट से बन जाएगी makhane ki kheer और aloo tamatar ki sabji. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> यहाँ मैंने मखाने ले लिए हैं, दूध जो कि बॉयल है, कुछ ड्राई नट्स, इलायची और टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ले लिया है। और इसे अब हम बनाएंगे makhane ki kheer. तो यहाँ मैंने दूध को पकाना स्टार्ट किया है, इसे गाढ़ा करना है और एक पैन को गर्म कर लिया है और इसमें हम देसी घी ऐड करेंगे। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है देसी घी से खीर में। तो बस घी को ऐड कर लिया है हमने यहाँ पे और फ्लेम मीडियम रहेगा। अब इस घी में हम सबसे पहले ड्राई फ्रूट्स जो हैं हमारे पास, जैसे कि ये आमंड्स, काजू, इन्हें रोस्ट कर लेंगे, जिससे कि खीर में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो बस हल्का हल्का से भून लेना है इन्हें, <clears throat> जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और साथ में ही यहाँ पे मैं किशमिश को भी फ्राई कर लूँगी। लो हीट पे कीजिएगा, जिससे कि ये ड्राई फ्रूट्स जले नहीं। जल जाएंगे ना तो टेस्ट बेकार हो जाएगा, कड़वा हो जाएगा। तो ये देखिए नट्स फ्राई हो चुके हैं। अब इसी घी में हम ये जो मखाने हैं ना, इन्हें भी भून लेंगे। मीडियम हीट पे ही इन्हें भी भूनेंगे। अच्छे से टॉस करते हुए हम इन्हें भून लेते हैं। इनका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, पर ये क्रिस्प हो जाएं, क्रंची हो जाएं, ऐसा करना है हमें, जिससे कि इसमें जो मॉइस्चर होता है ना थोड़ा बहुत, वो निकल जाए। तो लगभग पाँच से छः मिनट इसे हमें भूनना है, जिससे कि इसका सारा मॉइस्चर चला जाए। ये देखिए बहुत अच्छे से मखाने हमारे भून रहे हैं, बहुत अच्छी खुशबू आती है भूनते वक्त इनको। तो इसे भून लीजिए जब तक कि ये क्रिस्पी क्रिस्पी ना हो जाए, पर कलर इस पर ज़्यादा नहीं आने देना। तो ये मैंने थोड़े से निकाल लिए हैं और जो ये बचे हुए हैं इन्हें मैं ठंडा करके कोर्सली ग्राइंड कर लूँगी। और यहाँ देखिए दूध भी हमारा साइड में गाढ़ा हो चला है। ये फुल क्रीम मिल्क है। आप फुल क्रीम मिल्क लेके खीर बनाएंगे ना तो बहुत यम बनेगा। और ये जो मैंने मखाने को ठंडा करके और कोर्सली ग्राइंड किया है, इसे अब हम दूध में ऐड करेंगे। और ये जैसे जैसे दूध के साथ पकता है ना, दूध गाढ़ी होती जाएगी, इसलिए रेगुलर इसे हिलाते रहिए, वरना ये नीचे फटाफट लग जाता है, फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कीजिए और पकाते रहिए। ये अक्खा जो हमने रखा हुआ है ना टोस्टेड मखाना, उसे भी ऐड कर लेना है। ये भी बहुत अच्छे से फटाफट से सॉफ्ट हो जाते हैं दूध में जाते ही।
अच्छे से मिक्स कीजिएगा पूरे नीचे से हिलाते हुए, क्योंकि ये ना अब थिक होने लगा है तो नीचे ये पैन के लगना स्टार्ट हो जाएगा, इसलिए अच्छे से इसे कंटिन्यूस स्टर करें। फिर यहाँ ये भुने हुए जो ड्राई फ्रूट्स हैं वो भी ऐड कर लीजिए, इसका भी फ्लेवर अच्छा आ जाएगा और ये सॉफ्ट भी हो जाएंगे साथ साथ में। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हमें कुक करना है खीर को, ये बहुत जल्दी बन जाता है। और यहाँ पे मैंने इलायची भी ऐड किया है खोल के, आप इलायची पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको केसर का टेस्ट पसंद हो ना तो वो भी दूध में सोक करके यहाँ ऐड कर सकते हैं। और फिर यहाँ शुगर ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा और इसे कुछ सेकंड्स और पका लेंगे। और ये देखिए एकदम गाढ़ी गाढ़ी सी खीर हमारी तैयार हो गई है। इसे ठंडा करते हैं और तब तक हम सब्ज़ी की तैयारी कर लेते हैं, आलू टमाटर की सब्ज़ी। तो यहाँ बॉयल टमाटर हैं, कुछ मसाले हैं, टमाटर, हरी मिर्च, अदरक और काली मिर्च का पेस्ट तैयार कर लेना है और फिर हम सब्ज़ी कुक करते हैं। तो यहाँ मैंने पैन गर्म कर लिया है, व्रत का खाना बना रहे हैं इसलिए घी में, आप चाहें तो ऑयल जो आप व्रत में यूज़ करते हो वो भी ले सकते हैं। मीडियम हीट पे घी को गर्म कर लेना है। घी जैसे ही गर्म हो जाएगी यहाँ हम ज़ीरा ऐड करेंगे। आप यहाँ जो भी मसाले नहीं खाते हो व्रत में उसे अवॉइड बिल्कुल कर लीजिएगा। मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ मसाले ऐड कर रही हूँ। तो घी मेल्ट हो चुका है, अभी यहाँ मैं ज़ीरा डाल रही हूँ। ज़ीरा जैसे ही क्रैकल करने लगेगा यहाँ हींग डालेंगे। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अगर आप व्रत में हींग ना खाते हो तो मत डालिएगा, स्किप कीजिएगा हींग को। इसे कुछ सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे। फिर दो सूखी मिर्च तोड़ते हुए ऐड कर लेंगे और तेज पत्ता। इसे कुछ सेकेंड्स के लिए फ्राई कर लेंगे, इन्हें जलाना नहीं है, बस हल्का फ्राई कर लीजिए। अब ये जो टमाटर, अदरक, हरी मिर्च और काली मिर्च का पेस्ट है, इसे मैंने कोर्सली ग्राइंड किया हुआ है, इसे ऐड करेंगे और मीडियम हीट पे इसे अच्छे से हमें कुक करना है जब तक कि घी वापस ऊज़ आउट ना कर जाए, सेपरेट ना हो जाए। ये देखिए दो से तीन मिनट भुनने के बाद घी बिल्कुल अलग हो गई है मसाले से। अब इसमें यहाँ पे हम ड्राई मसाले ऐड करेंगे, जो आप व्रत में खाते हो वो ऐड कर सकते हैं, मैं अपने हिसाब से ऐड कर रही हूँ। तो कलर के लिए हल्दी हाफ स्पून, फिर ये गई कश्मीरी लाल मिर्च, बहुत अच्छा कलर आएगा। आप खाते हो तो ऐड कीजिएगा, अदरवाइज़ अवॉइड कीजिएगा। और ये भुना ज़ीरा का पाउडर है, यहाँ कोई गरम मसाला, सब्ज़ी मसाला कुछ भी ऐड नहीं करना, बस ये भुना ज़ीरा मसाला। इन्हें लो फ्लेम पे अच्छे से मिक्स कर लीजिए बाकी मसाले के साथ।
जिससे कि बहुत अच्छा इससे खुशबू आने लगे। और अब यहाँ ये आलू बॉयल आलू हैं चार, इन्हें मैंने रफली क्रश कर लिया है, वो ऐड कर रही हूँ। और आलूओं को भी मसाले के साथ हल्का दबाते हुए मिक्स करेंगे, जिससे बहुत अच्छे से मसाले आलू से लिपट जाए। तो बस अच्छे से मिक्स हो चुका है, आलू भी थोड़ा थोड़ा भुन गया है मसाले के साथ। और अब यहाँ पर हम व्रत वाला नमक, जिसे सेंधा नमक कहते हैं, वो टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर लीजिए। और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम सभी चीज़ों को एक साथ। लो टू मीडियम फ्लेम पे कीजिएगा, मसाले जलने नहीं चाहिए। साथ में थोड़े थोड़े से आलू को क्रश करते चलिए। जब भी इसे टॉस करें तो आलू को हल्का क्रश करें, इससे ना ग्रेवी काफ़ी थिक बनेगी और मज़ेदार बनेगी। आप देख रहे हो ना वीडियो में, मैं इसे हल्का हल्का क्रश भी कर रही हूँ टॉस करने के साथ साथ, तो आप भी कर लीजिएगा। और अब हम यहाँ पे पानी <laughs> ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए। तो जिस जार में मैंने टमाटर पिसा था उसे मैं पानी डाल के ऐड कर रही हूँ, क्योंकि उसमें भी, भी बहुत सारे <laughs> फ्लेवर्स थे ना हमारे, इसलिए। और थोड़ा सा पानी और मैं ऐड कर रही हूँ। और इसे अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम पे अब हमें कुक करना है। इससे पहले यहाँ थोड़ा सा धनिया पत्ती बीच में ऐड कीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे आराम से छः से आठ मिनट कुक कीजिए। और ये देखिए आठ मिनट हो चुके हैं हमारी सब्ज़ी को पकते हुए। ऊपर आप रोगन देखिए, घी बिल्कुल ऊज़ आउट हो रहा है, सेपरेट हो रहा है, यानी हमारी सब्ज़ी बिल्कुल बन के तैयार है। बस इसे अब डिश आउट करना है। तो ये देखिए सब्ज़ी पक गई है एकदम अच्छे से, क्या कलर रोगन आया है। बस इस पे थोड़े से और धनिया पत्ते के गार्निश कर लीजिए और इसे सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है ये मज़ेदार aloo tamatar ki sabji. मज़ा आ जाएगा भोग लगाते हुए, देवी जी को भी अच्छा लगेगा, कंजिकाएँ भी इसे पसंद से खाएंगे। तो चलिए थाली तैयार कर लेते हैं। और ये देखिए makhane ki kheer को भी मैंने सर्व आउट कर लिया है, टमाटर को और गर्मा गर्म पूरियाँ। अगर वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगी नई वीडियो पे। Till then keep on supporting. Love you my friends. जय माता दी। Bye bye. Bye bye.